अस्सलाम आलेकूं मैं बनाने जा रही हूं बकरे के गोश्ट की ग्रीन ग्रेवी यह एक किलो बकरे का गोश्ट है यह एक अख़्ा सुखा नारियल खिरच के बुल्लियों 10 Gram ढ़ स्थैए 2-0-0 जाई चाल तमाटे श्टू अधू अधर क्लाशन पेश्ट एक बंज धन्या वर एक बंज पुदिना तू टींश्पुन खश्कष्ट 10 से बारा बादाम रसे बारा काजु луч ग्रीने तंट नटींग देश्टों में नस्ट आपमाटे नत्माटी पान्ट और छेर साथ हरी निर्चे और आदा लिम्बू ये पिसने के लिए क्योंकि क्योंकि लिम्बू डालने से ये मसाला काला नहीं पड़ता अब मैं इन सब को पिसके लेके आते हुआ का एक nespe अधिया ये सब मसाले में के लिए ने को कर लेंगे उसके अंदर टु टीश्पून टालें जरिए कि यह वही तेले जो ओनियन फ्राय किये थे में है कि कांदर आया अब इसमें वन टीस्पून अधरक लसुन डाले में और इसमें मटनेट करेंगे कि प्राय कि यह प्राय को कि अईक को व्याओ कि यह विपना कि यह नहीं है कि अईक गज में है कि यह दो पांदा कि विव भता दाट विव mainly विवा आधोगाम कि गव़सर पांदान इसमें पांदा आया जो पुछाओ जाजाओ नमक दालेंगे नमक दालेंगे आज में आदा ग्लास पानी डालेंगे इसको गलने के लिए रख देंगे पुकर बन करके तेल डालेंगे टू टेबल स्पून तेल गरम हो रहा है इसमें अग्रक्लस्म का यह पेश्ट एक चम्ड़ करेंगे इसमें हरा मसाला जो पीसा था वो डालेंगे मसाले जो पीसे थे यह डाल देंगे अब यह ग्रेवी में यह गोस गल रहा है इसे डालेंगे एड़ करेंगे पॉडर मसाले डालेंगे दो चमज धनिया पॉडर दो चमज जीरा पॉडर वन टीस्पून काली मेरी वन टीस्पून गरम मसाला सबको मिक्स करके अच्छे से पकने के लिए छोड़ेंगे पंदरा मिन ढख के पकाएंगे तब देखेंगे पंदरा मिन्ट हो चुके यह पक गया है इसके उपर तेल छूट रहा है पक के तेल आ गया अब इसके अंदर हम दो हरी मिर्ची डालेंगे और यह शाजीरा दालचीनी और हरी लाइची का पॉडर है यह डालेंगे इस इसको मिक्स करेंगे और हम मशाले डालें इसलिए एक पांच मिन दो धर्ड़क के पकाएंगे थीक है अभी कि देखते हैं हो गया है तो मैं इसमें सर्फ करके बताते हूं अब यह बकरे की मटन की ग्रीन ग्रेवी बनकर तयार हो गई है जोयास किचन को लाइक करो शेर करो और सबस्क्राइब करो